मेरा भी मन कहा कि चलो वीडियो बनाते हो, आए या में जाए लवेदा कोई बात नहीं।
हाँ। हाँ। अच्छा, लॉन्ग वीडियो बनाने के लिए मैंने आपको हमेशा बताया कि आपको इस तरीके से फ़ोन को पकड़ना है, यानी कि वेड़े करके।
हाँ। मांगना हो तो मैया से मांगो माँ।
सेकेंड, तीस सेकेंड, एक मिनट, इससे ऊपर का वो शॉर्ट वीडियो नहीं माना जाता है।
समधिन आके मेरे को खुद मेरे साथ बैठ के गवाती है, वो भी बहुत मस्त है गाने में।
अच्छा, बहू से आपने परमिशन लिया है, डरती है क्या बहू से?
बहू है ना। मैं क्या
हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोग का फिर से एक और नए वीडियो में। दोस्तों इस वक्त हमारी मौजूदगी है दिल्ली में। जी दिल्ली में कौन सी जगह पे हैं अभी हम माता जी के माध्यम से जानेंगे, और आखिरकार ये कौन है, कहाँ से हैं और किस तरीके से सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे ये मेहनत कर रहे हैं, मेहनत करती हैं, सब कुछ जानेंगे आज की इस वीडियो में। अभी तक आप लोगों ने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक करिएगा, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करिएगा, फेसबुक से देख रहे हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, Facebook page को फॉलो नहीं किए हैं तो फॉलो ज़रूर कर लीजिएगा। बहुत बहुत स्वागत है आपका।
भैया आपका भी, आपके चैनल का बहुत बहुत स्वागत है। पहले आपका चैनल, मैं आपको चैनल देखती रहती हूँ, बहुत अच्छा मुझे लगता था, तो मैं कही कि अब एक बार तो मिलना ही है, ऐसे नंबर उम्बर देखती रही, मिल गया नंबर तो आपको मैं कॉल करी।
जी। जी, आपका शुभ नाम क्या है?
हाँ, मेरा नाम है Mamta Tripathi.
Mamta Tripathi.
हाँ जी।
दिल्ली में आप कहाँ से रहें?
मैं दिल्ली में हूँ, झड़ौदा गांव, माजरा बुरारी।
अच्छा, चलिए बहुत अच्छी बात है।
हाँ जी।
प्रॉपर रहने वाली आप दिल्ली की हैं, फिर यूपी से भी हैं?
नहीं जी, मैं यूपी से हूँ, प्रतापगढ़ से।
यूपी प्रतापगढ़ की आप रहने वाली हैं।
हाँ जी। हाँ, घोईसनाथ धाम।
जी, वैसे अगर हम बात करें माता जी तो किस तरीके का कंटेंट आप लोगों के बीच में प्रोवाइड करते हैं? जैसे कि अगर हम बात करें किस तरीके से आप वीडियो बनाते हैं, क्योंकि सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के बहुत सारे कैटेगरीज हैं। कुछ महिला तो भोजन भी बनाती हैं, कुछ महिला तो सिर्फ डांस करती हैं, कुछ महिला लोगों को पढ़ाई लिखाई के बारे में बताती हैं। आपकी इतनी उम्र है, कहीं ना कहीं उम्र दराज भी लग रही है, मेरी दादी माँ के समान आपकी उम्र है, और इस उम्र में आप सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे धमाल मचाती हैं, तो क्या कैटेगरी हो सकती है, किस तरीके का वीडियो आप लोगों के बीच में बनाती हैं?
भैया मैं तो वीडियो बनाई थी, बहुत अच्छा अपने बनाती हूँ ये YouTube पे, आ, अच्छा गाना वाना डालती थी, लेकिन उसमें कुछ आ ही नहीं रहा।
कैसा वीडियो बनाती हैं आप? अच्छा, गाना डालती हैं आप?
हाँ जी, गाना गाती हूँ मैं।
गाना गाती हैं? अच्छा।
हर एक गाना, कोई भी गाना आप सब गाना डालती हूँ, उस पर कुछ शो ही नहीं कर रहा था, तो मैं राहुल भैया को फ़ोन करी, तो बहुत बहुत मैं आभारी हूँ भैया के अपने कि परमात्मा आने वाली नवरात्रि आ रही है, इनको भैया का व्यू हमसे ज़्यादा बढ़े, हमको कोई ज़रूरत नहीं है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल, बहुत बहुत धन्यवाद। अभी आगे भी हम बातचीत करेंगे कैसे हमारी इनकी मुलाकात हुई। माता जी काफ़ी देर से ऑडियंस आपको देख रहे हैं, लेकिन ये काफ़ी देर से कंफ्यूज हैं, आखिरकार किस तरीके से आप वीडियो बनाती हैं, क्या आपका अंदाज़ होता है वो भी इस उम्र में।
तो जो भी आपके चैनल पे गीत सबसे ज़्यादा लोगों ने देखा होगा, सुना होगा, महज वो गीत दो लाइन का हमारे ऑडियंस के बीच में होना चाहिए।
ठीक है, अब याद तो है नहीं कौन चैनल ज़्यादा गया, लेकिन जो याद है मैं गा देती हूँ।
जी।
आप जो कहो भजन जो भी आप
हाँ बिल्कुल होना चाहिए। भजन से आप स्टार्ट कीजिए जी, महज दो लाइन का।
ठीक है।
जी।
बूढ़ा पे बेरी कोई ना पूछे दिल की बात, बूढ़ा पा बेरी कोई ना पूछे दिल की बात।
हाँ।
ए भीतर से वो बेटा आए सुन मैया मेरी बात, भीतर से वो बेटा आए सुन मैया मेरी बात।
हाँ। अच्छा।
घर के कोने चार पड़े हैं वहीं बिछा ले खाटे, बूढ़ा पा बेरी कोई ना पूछे दिल की बात।
वाह, बड़ा सुंदर आपने गीत सुनाया। इसको भजन गीत के नाम से जानते हैं।
भजन, हाँ जी, भजन कहते हैं बेटा, भजन भजन।
जी माता जी, आपकी उम्र कितनी होगी?
मेरी उम्र इस वक्त चौवन पचपन, पचपन प्लस चौवन चौवन, हाँ जी हाँ जी
पचपन प्लस है। जी। अच्छा ये बताइए, आपको इस उम्र में, रोकिएगा, तो माता जी अभी आपने अपनी उम्र पचपन प्लस बताया जी, इस उम्र में क्या ज़रूरत पड़ी कि आपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ज्वाइन कर लिया?
जी। भैया आप सबका देखकर मुझे मेरा भी मन कहा कि चलो वीडियो बनाते हो, आए या में जाए लवेदा कोई बात नहीं।
हाँ। हाँ। अच्छा, तो आपने सोचा कि अगर मुझे मंजिल मिल जाती है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं मिलती है तो क्या ही जा रहा है।
हाँ बहुत अच्छी बात है। बुढ़ापा बुढ़ापा में कम से कम नाम तो कमाएंगे, लोग देखेंगे, कहेंगे बताओ इतनी उम्र में अब बीपी शुगर का पेशेंट फिर भी गाना बना रहे हैं।
अच्छा। हाँ। अच्छा, तो आप कहीं ना कहीं नाती पोते वाले भी होंगे।
हाँ जी, हमारे एक नातिन है, एक नाती है।
अच्छा, फिर भी आप YouTube पर धमाल मचा रहे हैं।
हाँ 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 बिल्कुल। हम बहुत मुझे शौक़ बचपना से भी गाने का था। मैं कहीं भी जाती थी बुआ कहती थी आज यहाँ बच्चा हुआ है रात में चलना, तो खूब सीखती थी।
हैं।
अब बहुत शौक़ है, बहुत गाती हूँ। जान लो कि अपने पीहर में अपने ससुराल में मैं न रहूँ तो ब्याह शादी न हो।
अच्छा, ये भी बात है।
हाँ गाना में। हाँ जी।
अच्छा, फिर तो बड़ी अच्छी बात है। लेकिन ऐसे में क्या होता है कि देखिए, आपको देखकर काफ़ी लोग सीखना भी चाहते हैं और कहीं ना कहीं आपको देखकर हर लोगों को एक मोटिव मिलता है कि जब आप इस उम्र में अपनी कला को बिखेर रही हैं, वो भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के माध्यम से। कहीं ना कहीं आज के टाइम की अगर हम बात करें, जो भी महिलाएं हैं, जो नई महिलाएं, अगर वो उनको बोल दिया जाए कि सोशल मीडिया पे आइए, कुछ लोगों को तो अंदर इंटरेस्ट होता है, कुछ लोग बिल्कुल भी नहीं आना चाहते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं आपको देखकर लोगों को प्रेरणा मिलती होगी।
मुझे तो बड़ा ये हाँ जी, ये बात बहुत है, बहुत अच्छी है। मैं तो यही सोचती हूँ कि जो जितनी भी माताएं बहनाएं हैं आगे बढ़ने की कोशिश करें, पीछे न लौट के आवें।
हाँ। अच्छा।
अरे ख़राब हो रहा है तो हमारे राहुल भैया हैं, बुलाओ, ठीक करेंगे चैनल।
हैं। अच्छा।
मेरा तो इतना बन के ख़राब हो गया था, मैंने बुला लिया फ़ोन करके, फ़ोन ढूंढ ढूंढ के ले ली।
जी जी। जी जी। अभी हम आगे भी बात करेंगे आखिरकार क्या कुछ दिक्कत हुई थी, लेकिन उससे पहले माता जी एक और दो लाइन का गीत होना चाहिए।
हाँ कोई बात नहीं, बताओ क्या सुनाएं।
जी।
कोई सा भी गीत अगर आपको लगे जो बेहतर ढंग से हमारे ऑडियंस पसंद कर सकते हैं,
देवी गीत सुना दूँ?
सुना दीजिए।
मांगना हो तो मैया से मांगो, मांगना हो तो दुर्गे से मांगो, माँ के भंडारे में क्या कमी है, माँ के भंडारे में क्या कमी है। माँ के मांगो पे सिंदूर लगा है, माँ के माथों पे बिंदी सजी है, देखना हो तो दूर से देखो, माँ के श्रृंगार में क्या कमी है।
वाह, बड़ा सुंदर आपने देवी गीत भी सुना, बहुत अच्छा लगा। अच्छा माता जी, आपने हम तक कैसे संपर्क किया और क्या कुछ समस्या हो रही थी?
बेटा ऐसे है कि मेरे फ़ोन पे व्यू भी जा रहा था और लाइक भी हो रहा था, सब कुछ हो रहा था, लेकिन चैनल आगे नहीं बढ़ रहा था।
हम्म, अच्छा।
एक साल हो गया, आ, एक साल में चार सौ सोलह, आज सोलह हुआ है।
अच्छा।
<laughs> सब्सक्राइब है तो मैं कही इसमें है कुछ ज़रूर।
हाँ।
तो मैं आपका वीडियो देखते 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 नंबर पाई, तो मैं आपको कॉल करी, आपको रिक्वेस्ट करके।
हाँ। हाँ।
मैं तो कहती हैं कि मेरे भैया का, राहुल भैया का मेरी भी उम्र लगे, भगवान देवी मैया इनको बरकत दें, इनका चैनल खूब आगे जाए, यही आशीर्वाद देती हूँ। तो आप आए तो हमारा देखे तो ये सब चैनल ठीक करे, अब नया चैनल आप बना दें, अब उस पर हम गाएंगे।
जी। जी, आपने अभी बताया कि एक साल प्लस हो गया आपके चैनल।
हाँ हाँ जी, एक साल प्लस हो गया था, कुछ भी नहीं हो रहा था।
जी। जी।
बी फ्यू आने को आ रहे थे, लेकिन जब आगे बढ़ ही नहीं रहे, खुल ही नहीं रहे, फ़ायदा क्या।
जी जी। दोस्तों आपको हम बता दें, जून 2023 में माताजी चैनल स्टार्ट करती हैं Mamata Tripathi कजरी के नाम से।
हाँ जी।
जी, ये इनका यूट्यूब चैनल था और अभी भी है। जी, आपको हम बता दें कि इनको जानकारी नहीं थी कि किस तरीके से हमें वीडियो डालनी है, लेकिन जुनून था कि हमें कुछ ज़रूर करना है सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के माध्यम से, तो ये करती भी थी। इनके जज्बे को सलाम है इस उम्र में। जी, अब हम आपको बता दें कि गलती क्या करती थी। देखिए, जब भी आप वीडियो बनाते हैं, बहुत सारे क्रिएटर्स मेरी वीडियो को देखते हैं, आप लोगों के लिए बहुत ज़रूरी सूचना है ये। जी, आपको हम बता दें, जब भी आप वीडियो बनाते हैं तो जब आप शॉर्ट फीड में आपको वीडियो रिकॉर्ड करनी होती है तो ध्यान रखिएगा, शॉर्ट के लिए अगर आप वीडियो बनाते हैं तो वो महज पंद्रह सेकेंड, तीस सेकेंड, एक मिनट, इससे ऊपर का वो शॉर्ट वीडियो नहीं माना जाता है। अगर इससे ऊपर आप बना देते हैं तो वो लॉन्ग वीडियो की कैटेगरी में आ जाता है। लेकिन जब उसे आप लॉन्ग वीडियो की कैटेगरी में देखना स्टार्ट करेंगे, या आप एलईडी टीवी में देखते हैं या फिर अपने फ़ोन को ही अगर आप बेड़े करके देखेंगे तो क्या होता है, जो बीच की स्क्रीन होती है वो सिर्फ बीच में ही दिखेगी, साइड साइड में खाली दिखेगा। तो एक तो वो लॉन्ग वीडियो में तो कन्वर्ट हो जाएगी, लेकिन जो वीडियो का क्वालिटी होगा वो थोड़ा सा डाउन हो जाएगा और ऑडियंस कंफ्यूज हो जाएंगे। लॉन्ग वीडियो बनाने के लिए मैंने आपको हमेशा बताया कि आपको इस तरीके से फ़ोन को पकड़ना है, यानी कि वेड़े करके। जी, इस तरीके से अगर आप वीडियो बनाते हैं तो कोई दिक्कत नहीं होगी। माता जी ज़्यादातर शॉर्ट वीडियो के प्लेटफॉर्म में ही अपने वीडियो को अपलोड किया करते थे। ये तो हो गया इनकी पहली गलती। दूसरी गलती ये है कि मैंने हर बार लोगों को बताया है कि अगर आप टाइटल लिखते हैं तो अपने चै-, अपने चैनल का नाम ज़रूर लिखें और डिस्क्रिप्शन में उससे रिलेटिव जिस गाने को आप गा रहे हैं कीवर्ड लिखें। और तीसरी बात ये आपको ध्यान रखना है कि जो भी आप वीडियो बनाएं बिल्कुल उसकी क्वालिटी परफेक्ट होनी चाहिए। अगर ये सब आप नहीं करेंगे तो ऑडियंस आपके वीडियो पे बिल्कुल भी नहीं रुकेंगे, वो स्किप करके चले जाएंगे। इन सारी चीज़ों को ध्यान रखना है। और चौथी गलती माता जी ये करती थी कि इनको अभी तक ये नहीं जानकारी थी कि हमको वॉच टाइम कहाँ से देखना है, कहाँ से हमको ये देखना है कि कितने ऑडियंस कहाँ से देख रहे हैं हमारी वीडियो। इनको वाई टी स्टूडियो के बारे में ज़रा सा भी जानकारी नहीं था। आज जब मैं इनके फ़ोन में वाई टी स्टूडियो सर्च कर रहा था तो मुझे नहीं मिला। फिर से मैंने वाई टी स्टूडियो डाउनलोड किया हूँ, लॉगिन किया हूँ, इनके चैनल को एक्सेप्ट किया हूँ, उसमें लॉग लॉगिन कर दिया हूँ। और ये सब देखते हुए माता जी का सिर्फ महज 700 कुछ घंटे का वॉच टाइम अभी तक पूरा हुआ है, लेकिन एक साल प्लस चैनल हो चुका है। तो मैंने इनको समझाया कि ये सारी गलती माता जी करती थी, अब जाके इनको वाई टी स्टूडियो के बारे में जानकारी मिली है। तो मैंने सारी चीज़ें इनको समझा दिया है। काफ़ी बुजुर्ग भी, अब इनको क्या ही पता कि कैसे काम करना है। जी, तो मैंने इनका एक नया चैनल क्रिएट कर दिया, इनको सारी जानकारी दे दिया कि ऐसे वीडियो डालना है, वीडियो में इस तरीके से टाइटल, थंबनेल, डिस्क्रिप्शन सब लिखना है और वाई टी स्टूडियो पे जाके सब कुछ चेक करते रहना है। और प्लस जब आपके प-, 50 सब्सक्राइबर या 100 सब्सक्राइबर हो जाएं तो आपको लाइव आना है। यही सारी गलती आप लोग करते हैं, ये गलती नहीं करना है। जी, इन सारी बातों को ध्यान में रखें आप लोग। माता जी, अब आप संतुष्ट हैं कि नहीं मेरे कामों से?
बिल्कुल बिल्कुल बेटा, बहुत संतुष्ट हूँ कि हमारे भैया आके, मुझे कुछ भी नहीं आता था और वैसे भी मैं मोबाइल के बारे में कुछ नहीं जानती, बहू मेरी बनाती थी, चैनल बनाई थी, मैं कही चलो देखते हैं, सब इधर उधर हो गया, आप आके संभाल दिए, बहुत बहुत धन्यवाद आपको भैया।
हाँ। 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 चलिए, आपका आशीर्वाद यूं ही हमारे ऊपर बना रहे। लेकिन माता जी, एक और दो लाइन का गीत होना चाहिए, क्योंकि आप लोगों के माध्यम से नाच गीत काफ़ी तेज़ी से वायरल होता है, तो हम चाहेंगे दो लाइन का महज हमारे ऑडियंस के बीच में होना चाहिए।
चलो। दहिया शगुन की है जाना, बल में जबे जाना विदेशवा हो, दहिया शगुन की है जाना, बल में जबे जाना विदेशवा हो।
बात है।
मम्मी तुम्हारी रजा नाने की बैरन, मम्मी तुम्हारी रजा नाने की बैरन, उनको अलगे की है जाना बल में जब जाना विदेशवा हो।
हैं। वाह, बड़ा सुंदर आपने नाच गीत सुना और बहुत अच्छा लगा। अब माता जी वहीं अगर हम बात करें आपके हस्बैंड जी क्या करते हैं?
<laughs> भैया हमारे हस्बैंड पलम्बर हैं, पानी के टोटी नल का ठीक करते हैं।
अच्छा, तो ये बताइए जब आप वीडियो बनाना स्टार्ट की तो आप भी घर में किसी ना किसी से परमिशन लिया होगा कि मैं वीडियो बनाना चाहती हूँ।
हाँ जी। ये मेरी बहू है ना।
बहू से आपने परमिशन लिया, डरती हैं क्या बहू से?
मैं क्या नहीं नहीं ऐसी बात नहीं, बहू बहुत अच्छी है।
हाँ
मैं कही कि अनीता तुम बनाओ वीडियो वो करो तो मैं डालती हूँ, कहीं कोई बात नहीं, वो बना दी आईडी वाईडी डालने लगी।
हाँ, तो डर नहीं लगता था आपको अपने पति जी से, वो देखेंगे वीडियो क्या कुछ कहेंगे?
अरे नहीं नहीं, वो भी हमसे ज़्यादा।
दीवाने हैं।
हाँ बिल्कुल।
अच्छा, इस लाइन के। अच्छा, जब माता जी आप पहले,
हाँ हाँ। बारह सोलह साल ही झड़ौदा में रामलीला किए हैं, यहीं पे।
अच्छा यहीं पे करते थे, अभी करते हैं कि नहीं?
नहीं अब ये हॉस्पिटल उस्पिटल बंद हो गए, बन गई, अब नहीं करते।
हाँ
सोलह साल बने मंत्री के सुमंत्र बनते थे।
हाँ,
अरे हर एक चीज़ चौपाई वो चौपाई रामायण वामायण के देखते रहो।
अच्छा।
हाँ जी।
तो मतलब माता जी अगर हम बात करें अभी तो सास ससुर मुझे नहीं लगता आपके होंगे, और जेठ जेठानी आसपास के भी सास ससुर होंगे।
नहीं। जेठ जेठानी है। नहीं यहाँ नहीं है।
जेठ जेठानी तक जब आपकी वीडियो पहुंचती है तो वो लोग क्या कुछ सपोर्ट करते हैं?
हाँ हैं। हाँ हाँ हाँ। कुछ भी नहीं, खुश हैं, सब देखते रहते हैं, मौज लेते हैं।
सपोर्ट करते हैं सब।
हाँ जी हाँ जी।
चलिए फिर तो वही बड़ी अच्छी बात है। लेकिन वही अगर हम बात करें तो जब आपकी वीडियो रिश्तेदारों तक पहुंचती है, कुछ लोग ऐसे होते हैं जो आपका सपोर्ट भी करेंगे, कुछ लोग ऐसे होंगे जो बिल्कुल सपोर्ट नहीं करेंगे, कहेंगे इस उम्र में अब चली हैं स्टार बनने के लिए, अब गीत गाएंगी, ये भी हर लोगों को फेल करेंगी।
नहीं।
क्या कुछ सुनने को मिलता है?
ऐसा है कि सब बच्चे हमारे बहन वहन के जैसे हैं, हमारे पीहर उहर में भाई भतीज बहुत हंसते हैं कि बुआ देखो कितना बढ़िया बढ़िया गीत अब भी गाती हैं।
हैं। अच्छा।
मैं और क्या, मैं कह कि और क्या गवा ले तू अपना, अब नई पीढ़ी बैठा ले, पुरानी से मुकाबला करा, तो कहें कि मान गए बुआ बहुत अच्छा अच्छा बनाती हो।
हैं। हैं।
हाँ कोई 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 कुछ नहीं कहता।
मतलब कोई कुछ नहीं कहता, हर लोग आपकी सपोर्ट करते हैं।
हाँ बिल्कुल।
चलिए फिर तो बहुत अच्छी बात है। ऐसे में क्या होता है माता जी, हमारे गांव की एक बहुत बड़ी परंपरा है जी, जब गांव में किसी को भी बच्चा पैदा होता है घर में रिलेटिव लोगों को, तो क्या होता है लोग बहुत तेज़ी से सोहर गीत गाते हैं। तो हम चाहेंगे महज दो लाइन का सोहर गीत होना चाहिए।
सोहर गाऊँ कि वो उसका जच्चा उच्चा गाऊँ?
अब जो भी आपको लगे वो गाइए।
मचियाई बैठली सासु त बहू से आरज करई हो, सो सासु दे न चटकी चुंदरिया चौके चढ़ी बैठूं चौके चढ़ी बैठूं हो।
बड़ा सुंदर आपने सोहर गीत सुना, लेकिन वहीं अगर हम बात करें, आप दिल्ली जैसे शहरों में रहते हैं, कितना साल हो गया आपको रहते हुए?
मुझे हो गया सन दो उन्नीस सौ सतासी से हूँ मैं।
उन्नीस सौ सतासी से आप यहाँ हैं।
हाँ जी हाँ, मेरा बेटा, एक बेटा एक बेटी है, बेटा यहीं हुआ था।
हम्म। अच्छा, बेटा यहीं पैदा हुआ था।
हाँ, बेटी भी बेटा भी यहीं।
तो आपका अपना निजी मकान है, कहीं भाड़े वगैरह पे रहते हैं?
नहीं, अपना है जी, आप हाँ हाँ, कोई दिक्कत नहीं।
अपना खुद का है, तो किसी प्रकार कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन माता जी क्या होता है, जब आप बंद कमरे में डेली गीत को गाती हैं, आवाज़ आपकी बाहर तक जाती होगी, गली मोहल्लों में भी लोग सुनते होंगे, कहीं ना कहीं पड़ोसी भी पूछने आ गए होंगे कि डेली आप भजन गाती हैं, गीत गाती हैं, बाहर तक आवाज़ आती है, रोज़ डेली आपके घर में कुछ कार्यक्रम होता है या फिर ऐसे ही आप मनोरंजन करती हैं?
नहीं, पड़ोस पड़ोसी सब जानते हैं, वो भी हाँ खुश रहते हैं।
सब जानते हैं।
कहीं कुछ नहीं, न कभी पूछे न मैंने बताया, जानते हैं कि दीदी अच्छा गाती हैं, अपना कुछ हुआ तो बुला लेती हैं, दीदी आओ ना आओ ना गाओ ना गाओ ना।
क्या बताती हैं आप उनको? हाँ। हाँ। लेकिन मैंने काफ़ी लोगों का interview लिया हूँ दिल्ली जैसे शहरों में, तो लोग बताते हैं हम भजन मंडली से जुड़े हुए हैं। क्या आप भी जुड़ी हुई हैं?
नहीं भाई, नहीं भजन मंडली से नहीं हूँ, लेकिन जाती थी पहले मंदिर वंदिर, अब थोड़ा सा ये ऐसी सी बीमारी हो गई कि दिल नहीं कहता जाने को।
अच्छा।
अब भी जाती हूँ, बुलावा आता है मंदिर से, किसी के कीर्तन से चर्चा हुई तो हम उसमें जाते हैं।
हम्म। अच्छा, चलिए बहुत अच्छी बात है। लेकिन आपने अभी जो सारे गीत सुनाए ये तो गांव में हर कोई गाता भी है, सुनता भी है, लेकिन आप दिल्ली में रहते हैं, कोई अगर आपको दिल्ली वाली गीत आती हो, क्योंकि यहाँ दिल्ली की गीत अलग होती है मैंने सुना है, तो अगर वो आपको याद हो या फिर आती हो, दो लाइन का गीत हमारे ऑडियंस के बीच में होना चाहिए।
देखो मैं सुना रही हूँ, यहाँ लांगुरिया चलती है देवी गीत के बाद।
लांगोरिया?
हाँ जी, मैं सुना रही हूँ।
अच्छा, बिल्कुल होना चाहिए। हाँ।
कंगना पीतल के मंगवा दे छना छन बाजे लांगुड़िया, कंगना पीतल के मंगवा दे झना झन बाजे लांगुड़िया, झना झन बाजे लांगुड़िया, झना झन बाजे लांगुड़िया, कंगना पीतल के मंगवा दे झना झन बाजे लांगुड़िया।
हाँ। क्या बात है।
वहीं सासू का पीसना अरे वहीं ससुरा की खाट, वहीं सासू का पीसना अरे वहीं ससुरा की खाट, पीसत आवे पीसना अरे सरकत आवे खाट, कंगना पीतल के मंगवा दे झना झन बाजे लांगुड़िया।
अच्छा, वाह, बड़ा सुंदर आपने सुना। पहली बार मैंने दिल्ली वाले गीत सुना और काफ़ी लोग भी सुनाए, कुछ आपका अलग हटके था। लेकिन अभी इससे पहले आपने मुझे बताया था कि हरियाणा की भी कुछ गीत आपको आती हैं, हम महज दो लाइन का हो जाना चाहिए वो भी।
को सुनाती हूँ।
हाँ।
यहाँ पे माता भवानी के न्योता देते हैं हरियाणा में अपने भाषा में, तो वही गीत आपको सुना रही हूँ।
हाँ। हाँ, बिल्कुल होना चाहिए।
पाँच पतासे पाँच बतासे लौंग का जोड़ा ले देवी पे जाइए रे, जिस जिस डारी मेरी मैया बैठी ओ डारी पे जाइए, नए भी जाइए झुके भी जाइए पात पात पे जाइए।
वाह, मतलब ये हरियाणवी भाषा में इस गीत को जानते हैं और सुनते हैं। ये देवी गीत ही था ना आपने जो बताया?
नहीं नहीं, ये है शादी ब्याह पड़ता है तो पहले देवी देवता न्योतते हैं, तो इनके यहाँ इनके यहाँ ऐसे न्योतते हैं।
अच्छा, इस तरीके से न्योता जाता है। अच्छा अच्छा।
और एक और हरियाणी को आपको सुना देती हूँ, छूछक आता है, बच्चे होते हैं तो तो उस पर मैं बताती हूँ आपको
हैं। अच्छा, कैसे होता है बताइए। हम्म।
कि वो गीत है। छूछक भेज दई रे पीहर को बीरे मेरा छूछक लइए, भेली भेज दई पीहर को बीरे मेरा छूछक लइए।
वाह, बड़ा सुंदर आपने ये भी गीत सुना। अच्छा माता जी, अगर लोग देखना चाहें, सुनना चाहें इन सारे गीतों को तो कैसे सुन पाएंगे? क्या है आपके चैनल का नाम?
मेरे चैनल का नाम है Mamta Tripathi प्रतापगढ़।
जी, मतलब इस चैनल के माध्यम से लोग ये सारी गीतें सुन सकते हैं?
बिल्कुल, हाँ बिल्कुल सुन सकते हैं बेटा।
चलिए फिर तो बहुत अच्छी बात है। लेकिन वही माता जी, हमारे गांव में एक और परंपरा है, जब शादी विवाह का समय आता है, दूल्हा जब खिचड़ी खाने के लिए बैठता है तो लोग बहुत तेज़ी से गारी गीत गाते हैं। तो हम चाहेंगे महज दो लाइन की वो गारी गीत होनी चाहिए।
इन्हें दूर करो साले निकम्मे हैं, इन्हें दूर करो, दाल या चाउर का कदरा न जाने, कदरा न जाने, रोटी के कहाँ सिर टोपी है, इन्हें दूर करो, इन्हें दूर करो साले निकम्मे हैं, इन्हें दूर करो।
वाह, बड़ा सुंदर आपने गीत सुना। वहीं आपके समधी जी भी हैं, वो अगर आपकी वीडियो को देखते होंगे तब
तब क्या वो भी हो, हंसते हैं, कहते हैं चलो इस उम्र में तो गाना गा रही हैं, यहीं पास में है।
वो कहीं ये नहीं सोचते होंगे मेरी समधिन बड़ी रंगबाज हैं।
<laughs> हाँ, कहते होंगे, कहते होंगे।
हैं? अच्छा, तो उनके माध्यम से कभी कुछ फ़ोन उनके माध्यम से?
हाँ। नहीं नहीं, कुछ नहीं, कुछ नहीं। समधिन आके मेरे को खुद मेरे साथ बैठ के गवाती है, वो भी बहुत मस्त हैं गाने में।
अच्छा, चलिए फिर तो बहुत अच्छी बात है।
हाँ
माता जी देखिए, आप तो एक माँ है, घर की पूरी जिम्मेदारी आपके ऊपर है और आपको ही देखकर परिवार के लोग सीखते होंगे और कहीं न कहीं आपके ही रास्ते पे बताए हुए चलने का भी प्रयास करते होंगे। आपके घर में बहू भी है, अगर उनका भी मन होता है कि हम भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे आएँ तो उनको इजाज़त देंगी कि नहीं?
बिल्कुल देंगे, बिल्कुल देंगे। हम चौवन पचपन साल के एज में आ सकते हैं तो बेटी बहू तो अभी नहीं है, खूब आए, कोई कोई रोक टोक नहीं, कोई भी नहीं।
कोई दिक्कत नहीं है। चलिए फिर तो बहुत अच्छी बात है। लाखों ऑडियंस आपको देख रहे हैं, क्या कुछ उनसे कहना चाहेंगे?
यही मैं कहूँगी भैया, जो हमारे चैनल को देख रहे हो सबको मैं आशीर्वाद दे रही हूँ हृदय से, और सभी लोग हमारे राहुल भैया के चैनल पर जाइए। आप लोग का चैनल ख़राब है, कुछ भी है तो आप आप फ़ोन करो, राहुल भैया आपके चैनल को सुधारेंगे। और इनके चैनल भगवान परमात्मा सरस्वती मैया खूब आगे बढ़ावें, खूब फले फूलें, उसके पीछे हम लोग को भी हमारे भैया राहुल ध्यान देंगे। धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका। दोस्तों, आप लोग हमारे बीच में देख रहे थे Mamata Tripathi जी को, जो कि पूर्वांचल की रहने वाली हैं, प्रतापगढ़ ज़िले से, और ये दिल्ली जैसे शहरों में रहकर अवधी पारंपरिक गीतों को जीवित कर रखा है और इस उम्र में भी आज के टाइम पे सोशल मीडिया के माध्यम से इसको बिखेरने का काम कर रहे हैं। आप लोग क्या कुछ कहेंगे, कमेंट बॉक्स में अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिएगा। और दोस्तों, ज़्यादा कुछ नहीं कहते हुए आज की इस वीडियो को यहीं पे करते हैं समाप्त। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ, किसी नए टॉपिक पे।